ये अंग्रेजी स्कूल बच्चों का MALL है। आपके गार्जियन मन चाहे MALL में ले जाते हैं और वहाँ पर हज़ारों रुपए का पेमेंट करते हैं आपके पढ़ाई लिखाई के लिए। समझिए, इस बिजनेस को समझिए, मैं आपको बता रहा हूँ। आपका स्कूल का ड्रेस, आपका बैग, आपका पेन, आपका पेंसिल, आपके किताब, बहुत सारे, मतलब एक तरह से समझिए कि मैं क्या बता रहा हूं आपको, ए टू जेड चीज़ें आपको स्कूल से ही लेना पड़ता है और ये कंपलसरी होता है। उसके लिए हज़ारों का पेमेंट लिया जाता है। बच्चे कैसे आकर्षण हो इसके लिए अच्छे अच्छे नंबर्स दिए जाते हैं, लेकिन इस बार सब कुछ एक्सपोज हो गया। दोस्तों, मैं हूं kr krishna और आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, बहुत सारी चीज़ें मैं इसमें क्लियर करने वाला हूं और रियली आपको यह फील होगा कि हमारे सोसाइटी में कुछ ऐसा ही चल रहा है। इस ट्रेजेडी को हमें मिल करके समझना होगा और इसके ऊपर शिकंजा लगाना होगा, क्योंकि आपको बता दूं कि अमीर के बच्चे तो पढ़ते ही हैं और अब गरीब के बच्चों को भी सरकारी स्कूल छोड़ करके अंग्रेजी प्राइवेट स्कूल में पढ़ने की आदत डाल दी गई है। सरकारी स्कूल में सरकार अच्छे टीचर्स नहीं लाते हैं, प्राइवेट स्कूल में अच्छे टीचर्स जाते हैं। सरकारी स्कूल में आरक्षण का कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं सरकारी स्कूल का व्यवस्था को कमर तोड़ देता है और वहीं पर अंग्रेजी स्कूल में वे सारे बेरोजगार लोग जो जो पढ़ाई करके रखे होते हैं, जिन जो पढ़े लिखे होते हैं, वो वहाँ पर चले जाते हैं। इन दोनों के बीच में चीज़ें क्या चलती है, कैसा बिजनेस होता है, ये सब कुछ आप अगर सही से समझें तो आपके आपको लगेगा कि आपके गार्जियन हज़ारों रुपए का पेमेंट तो करते हैं, लेकिन इसमें रियलिटी वही है जो सरकारी स्कूल के लिए भी सही साबित होता है कि जो बच्चे पढ़ने वाले होते हैं, जो अपने दम पे कुछ करने वाले होते हैं, वही कुछ कर जाते हैं, बाकी सब इसी ट्रेजेडी में फंस जाते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में पूरा चीज़, आप समझिए पूरी चीज़ों को। आखिर ये ड्रामा क्या है, क्या कर रहे हो ये ये बच्चों के साथ खेल क्यों रहे हो? ये बच्चे आज धरना पे बैठने वाले हैं। आपको मैं बता दूं, मेरे जान पहचान के कई बच्चे हैं जो आज स्कूल पे जाकर के धरना पे बैठने वाले हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये चल क्या रहा है, इनके करियर के साथ क्यों ऐसा खेल खेला जा रहा है। स्कूल वाले कह रहे हैं कि जो CBSE ने गाइडलाइंस सुझाया हम उसी पे काम कर रहे हैं। अब मुझे ये चीज़ बताइए कि जो बच्चों को हंड्रेड में हंड्रेड नंबर देने के लिए CBSE को जाना जाता है, जिनके यहाँ पर उनके जो गार्जियन है वो गार्जियन हज़ारों रुपए खर्च करके अपने बच्चों को CBSE अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाते हैं, वहाँ पे इनके जो रिजल्ट दिए जाते हैं वो किसी स्कूल में एडमिशन के लिए इनफ नहीं है, किसी कॉलेज में एडमिशन के लिए इनफ नहीं है।
आने वाले टाइम में इन्हें दिक्कतें झेलना पड़ेगा, ये इन्हें भी पता है और स्कूल को भी पता है और CBSE को भी पता है। तो फिर ये खेल क्या खेल रहे हैं? अगर नंबर आपने दे दिया तो सीधा सम, समझा दो ना कि भाई हाँ नंबर जो हमने चेप दिया वो संभाल लो, उसके ही दम पे जाके कहीं भी कुछ कर लो। फिर ये नया ड्रामा क्या है कि who does not satisfy can ये कर सकता है वो कर सकता है, एग्ज़ाम री एग्ज़ाम दे सकता है। अभी जो री एग्ज़ाम देने के लिए बच्चे हैं उनको उनके पास उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, उनके पास टाइम नहीं है। जो बच्चे टेंथ में थे वो सोच रहे थे अब वो इलेवेंथ में जा चुके हैं और इलेवेंथ की तैयारी उन्हें करना है, और वो इलेवेंथ की तैयारी करने में जुट चुके थे। उनको दिक्कतें हो रही है कि अब सर हम इससे री एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें, ये बीच में ट्रैप हो चुके हैं। मुझे नहीं पता ये गेम जो है ट्रैपिंग गेम, ये कौन CBSE की तरफ से बढ़िया खेला जा रहा है या स्कूल की तरफ से बढ़िया खेला जा रहा है। अब ये जो ट्रैपिंग गेम है इसमें बच्चे फंस चुके हैं, इन इस इनमें बच्चों को कहीं रास्ता नहीं दिख रहा है। जो ट्वेल्थ वाले हैं उन्हें उन्हें लग रहा है कि आगे हम क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा है। जो टेंथ वाले हैं वो कह रहे हैं कि सर हम तो कहीं का रहे ही नहीं, हम तो री एग्जाम भी नहीं दे सकते। सर सर्कुलर पर सर्कुलर, सर्कुलर पर सर्कुलर, फिर से एक नया सर्कुलर, आखिर ये सर्कुलर है क्या? मेरे प्यारे दोस्त, डियर 10th and 12th students, आपके साथ एक खेल खेला जा रहा है जिसमें दो टीम है। जैसे कि होता है, एक टीम है आपका CBSE, दूसरा है स्कूल। CBSE वाले सर्कुलर जारी करके भेजते हैं और लिंक जोड़ देते हैं आपके स्कूल से। स्कूल वाले एक सर, सर्कुलर का जो सुझाव है वो CBSE को भेजते हैं और फिर से वो कुछ सुझाव देते हैं। ऐसा ही चलता आ रहा है। मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा इस वीडियो में कि आखिर ये 8 अगस्त वाला सर्कुलर है क्या और इसमें लिखा क्या है, आपके लिए क्या है। डियर स्टूडेंट्स, आपके स्कूल ने आपको एग्जाम नहीं लिया, लेकिन प्री बोर्ड एग्जाम लिया था, यूनिट टेस्ट लिया था। जो मिड टर्म था उसके बेसिस पर आपके रिजल्ट को सुझाव किया गया CBSE को, और CBSE ने इस बात को डिसाइड करने लगे कि आपका नंबर टेबुलेशन पॉलिसी के हिसाब से होगा। इस बीच में एक ममता शर्मा वर्सेस CBSE का केसेस राइज होते हैं और इसके बाद सुप्रीम कोर्ट को आना पड़ा और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाँ रिजल्ट का यही बेसिस होगा। कुछ इस तरह से कहानी चलता है और रिजल्ट आपका आता है। इस रिजल्ट में आप में से कुछ सेटिस्फाई हैं, आप में से कुछ नॉट सेटिस्फाई हैं। मुझे लगता है कि ज़्यादा बच्चे नॉट सेटिस्फाई हैं। उसी के ठीक थोड़ा दिन के बाद टेंथ का भी एग्ज़ाम का रिजल्ट दे दिया जाता है, जबकि कोई एग्ज़ाम नहीं हुए होते हैं, उनका भी कुछ इसी पॉलिसी के तहत उनका रिजल्ट जारी किया जाता है। अब यहां पर सवाल यह है कि सर ये जो रिजल्ट है, क्या ये हमारे आगे के लिए काम आएंगे? पहली चीज। दूसरी चीज, सर इतने नंबर कम आए, हम डिजर्व नहीं करते, फिर इसका क्या सॉल्यूशन है? देखो, इसी सब चीज़ों के लिए CBSE जो अभी सर्कुलर जारी कर रहे हैं वो किसी तरह से आपको खुश करना चाहते हैं, आपके गार्जियन को खुश करना चाहते हैं। मैं आपको बताता हूं, आपके गार्जियन कितना सारा पेमेंट अंग्रेजी स्कूल में करते हैं, CBSE को पेमेंट करती है। प्रत्येक महीना गार्जियन का बैंड बज जाता पेमेंट करने में, स्कूल को इतना सारा पैसा जाता, फी जाता है। उनका ड्रेस उन्हीं के स्कूल से होना चाहिए, उनका कॉपी तक उसी के स्कूल से होना चाहिए, आप बाहर से नहीं ले सकते हैं। गार्जियन का तो पूछो मत क्या होता है, आप अपने गार्जियन से पूछना क्या हाल होता है। लेकिन इस बार जो नंबर दिया गया है इसमें स्कूल वाले और CBSE बोर्ड वाले का दोनों का जो पर्दा है ना, वो फ्लैशबैक की तरह से एकदम से साफ साफ झलकने लगा। मेरे प्यारे दोस्त, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस बार CBSE ने बिल्कुल वैसे ही नंबर को डिस्ट्रीब्यूट किया जैसे सरकारी स्कूल में बच्चों को किए जाते हैं। इस बार आपको 100% दिखने वाले बहुत कम मिलेंगे, मतलब रेयर। अरे जो मिल गया समझो कि साहब, पहले तो साहब 95 प्लस लाने वाला चालीस चालीस हजार पचास पचास हजार स्टूडेंट्स होता था पूरे देश में, 10-12 लाख स्टूडेंट्स में। लेकिन इस बार साहब 50, 60, सर 70, 80 तो सर बहुत हो गया, बहुत बढ़िया नंबर आया। ये हाल है इस बार के। तो ऐसे में आप समझिए ये एक ऐसे ट्रेजेडी में फंस चुके हैं कि अब इनको एक्सपोज तो होंगे ही CBSE, ये तो मैं पूरी तरह से आपको कह रहा हूं, और अच्छी तरह से एक्सपोज करेंगे ये इनके बच्चे ही। क्योंकि सर आप पिछले दशकों से आप जो नंबर दे रहे थे उसमें बच्चे खुश थे, गार्जियन खुश थे। अभी जो आपने नंबर दिया है वो कहीं ना कहीं बच्चों को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, ना गार्जियन को सूट कर रहा है। ये अब बच्चे कह रहे हैं कि सर मैं आप ही के स्कूल में पढ़ा हूं, मुझे आप ही पढ़ाए हैं, आप ही के टीचर्स कहते हैं कि हम अच्छे स्टूडेंट्स हैं आपके स्कूल के, लेकिन सर इस बार जो नंबर दिया गया बहुत कम नंबर है, सर मैं क्या करूं, आगे मुझे क्या करना होगा, मेरा कुछ समझ नहीं आ रहा है, घर वाले परेशान हैं, ये सब कुछ चल रहा है। तो इस बार आपको अब थोड़ा बारीकी से समझने की चेष्टा करनी चाहिए। दोस्त मैं आपको बताता हूं, आपके स्कूल जो है ना इस बार बहुत अच्छे से एक्सपोज हुआ है। चाहे आप जिस स्कूल में पढ़ते हो आपका बोर्ड अच्छी तरह से एक्सपोज हुई है, क्योंकि आपको ज़्यादा नंबर दिया जाता है आपके गार्जियन को खुश करने के लिए, आपके स्कूल को खुश करने के लिए, आपको खुश करने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आए। अरे मैं देखा हूं चॉकलेट दे देते हैं ये CBSE वाले स्कूल वाले जो हैं वो आपको चॉकलेट देते हैं ताकि आप खुश हो जाएं और उनके बारे में कुछ अच्छा मैसेज दीजिए समाज में, ताकि गरीब बच्चा भी उस स्कूल में जा कर के खून का जो होता है ना, सिरिंज से खून निकालना, वो आपके गार्जियन को वो खून निकालते हैं और फिर स्कूल में इंजेक्ट करते हैं। समझिए, इस बार वो सारी चीजें आपका एक्सपोज हो गया है। दोस्त छोड़ना मत, आप इन चीजों पर जरूर गहन अध्ययन करने की कोशिश करना कि आखिर ये माजरा है क्या। जो रिजल्ट आया है आपके ना, वो उसका रीजन है कि 95% जो गार्जियन है उनको एवरेज मार्क्स दिया गया है, जो बच्चे हैं उनको एवरेज मार्क्स दिया गया है। 95% जो गार्जियन है उन्हीं को नंबर दिया गया, मैं ऐसा समझता हूं। बाकी 5% को नंबर अच्छे भी दिए गए हैं। जो बाकी 95% है ना, उसमें इन, इनको इस बार एक्सेस करने में चूक हो गया, और वो चूक बहुत भारी चूक हुआ, जिसमें कि अच्छे अच्छे बच्चे शामिल हैं जिनका नंबर खराब आ चुका है और वो धरना तक पर बैठने के लिए तैयार हैं, और वो मेरे को लग रहा है आज से उनका शुरू हो चुका है। CBSE वाले परेशान हैं कि हम आखिर नंबर कैसे देते, हमारे पास कोई और जरिया नहीं था। स्कूल वाले परेशान हैं कि हम तो CBSE के हिसाब से चलते हैं। इन तीनों चारों ट्रेजेडी में स्टूडेंट कहीं ना कहीं ट्रैप हो चुका है, फंस चुका है। अब दिक्कत यह है कि ये बच्चों को खुश करने के लिए अलग-अलग सर्कुलर जारी करते ताकि बच्चे किसी ना किसी एंगल पर सेटिस्फाई हो जाएं, आप समझिए। लेकिन इस बार बहुत संख्या है, आप कितने को खुश कीजिएगा, कहीं ना कहीं आप परेशान हैं। चलिए मैं आपको बताता हूं कि इस बार जो सर्कुलर नया जारी किया गया उसमें क्या लिखा है, जरा सुनिएगा। मैं आपको बताता हूं कि आपके जो स्कूल वाले ने जो आपकी दलील को CBSE तक पहुंचाई थी उसमें उन्होंने क्या लिखा। 8 अगस्त 2021 का यह सर्कुलर है, जिसमें कि उन्होंने सबसे पहले कहा कि सुनो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे छात्रों, सुप्रीम कोर्ट ने हमें जो सुझाव कर रखा था ममता शर्मा वर्सेज CBSE वाले केस में, उसमें हमने आपको बताया कि इस तरह से हमने नंबर का पैटर्न सेट किया था। पहले तो ये स्कूल वाले बताते भी नहीं थे कि साहब कैसे नंबर दिया गया। मैंने जाके खुद से पूछा है स्कूल वाले सर से कि डियर प्रिंसिपल सर, हमें ये कम से कम बता दें आप कि आपने नंबर कैसे दिया है। अरे बच्चे परेशान हैं, जो बच्चे एग्जाम दिए थे प्री बोर्ड का, वो कह रहे हैं कि भाई जिस एग्जाम को जिस एग्जाम को हमने दिया नहीं, आपने उस एग्जाम का तो रिजल्ट दे दिया, लेकिन प्री बोर्ड का कम से कम साहब रिजल्ट दे दो। हमने तो उसका एग्जाम दे रखा था भाई, फिर काहे नहीं रिजल्ट दे रहे हो? तो ये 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 दिक्कतें हैं साहब। ये एजुकेशन का लेवल आ चुका है कि प्री बोर्ड का बच्चे ने एग्जाम दिया, उसका प्री बोर्ड का रिजल्ट नहीं दिया जा रहा है, बताया नहीं जा रहा है कि उनके प्री बोर्ड में कितना नंबर आया है। लेकिन CBSE वालों ने जो एग्जाम आपने नहीं दिया था वो एग्जाम का रिजल्ट वो दे दिए हैं। तो इन्हीं चीजों के लिए उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा है कि डियर स्टूडेंट्स, इस सर्कुलर के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने उसी पैटर्न को अपनाया जो सुप्रीम कोर्ट ने हमें सजेस्ट कर रखी थी और उसी के हिसाब से हमने आपको रिजल्ट दिया है। अगर आप सेटिस्फाई नहीं हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर आप सेटिस्फाई नहीं हैं तो आप आने वाले एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। हमने 16 अगस्त से लेकर के 15 सितंबर तक एग्जाम का शेड्यूल रखा है, उसमें आप एग्जाम दे सकते हैं। डेट वाइज एग्जाम होगा, एग्जाम का डेट निकलेगा। उसके पहले आपको एप्लीकेशन भरना है एक, और इस एप्लीकेशन के लिए ही आज से वो कुछ नए इनिशिएटिव कर रहे हैं। समझिए, उन्होंने कहा कि डिस्प्यूट को हम बांट देते हैं अलग-अलग भागों में। पहला नंबर पॉइंट समझिएगा, पहला पॉइंट में उन्होंने कहा कि डिस्प्यूट कितने तरह के होते हैं। इस पहले पॉइंट के अंतर्गत तीन चार मामले इनके सामने आते हैं, तीन मामले बेसिकली कि what are type of dispute one and two। उसके बाद दूसरा बी में आता है कि what are type three dispute और what are type four dispute, यानी कि चार डिस्प्यूट में उन्होंने पहला पॉइंट को बांट दिया है। पहला पॉइंट में उन्होंने कहा कि देखिए 40% जो है सो यूनिट टेस्ट, मिड टर्म और प्री बोर्ड के हिसाब से 40% का नंबर ट्वेल्थ वालों को मिला है, CBSE का, शायद CBSE के रूल्स के हिसाब से। इलेवेंथ वाले को 30% और टेंथ वाले को 30%। टेंथ वाला में उन्होंने कहा कि सर हमने टेंथ वाले के best three performing subject out of five में से सेलेक्ट किया और उसके हिसाब से उनके नंबर को हमने, समझ रहे हैं आप, देखिए ये तीन पॉइंट्स उन्होंने बता रखा, ठीक है सर। बी में उन्होंने कहा कि तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा डिस्प्यूट क्या है। उन्होंने कहा कि तीसरा डिस्प्यूट है कि once any result committee herself without any representation from any students observe that mistake has been committed by them. अगर मान लो कमेटी ने बिना कुछ देखे समझे आपका नंबर चेपते चला गया है, तो ये मामला जाएगा डिस्प्यूट नंबर थ्री में। जब चौथी डिस्प्यूट की बात करते हैं सी पॉइंट की, तो उसमें कहा गया है कि the policy has been approved by honourable Supreme Court of India, जिसमें कि उन्होंने डेट दे रखा है सत्रह छः दो हज़ार इक्कीस का, और उन्होंने बनाया है एक कमेटी जिसके माध्यम से उन्होंने टेबुलेशन पॉलिसी के हिसाब से नंबर दिया गया और जो इस पॉलिसी के तहत आते हैं उनका नंबर बढ़ाया जाएगा। ठीक है, इन तीनों में लगभग में 90% स्टूडेंट का प्रॉब्लम इन्होंने सॉल्व करने की कोशिश किया है तीन पॉइंट में। ठीक है, उसके बाद ये तो एबीसी तीन पॉइंट हमने आपको डिस्प्यूट के बारे में बताया जो कि एक नंबर के अंतर्गत आता था। अब दो नंबर समझिएगा, इनका है कि modalities to address dispute type one, इसमें उन्होंने डिस्प्यूट वन को शामिल कर लिया, टाइप वन डिस्प्यूट जो था उसको शामिल किया है। उन्होंने कहा कि as this issue is related to the candidate hence the process will start with an application form. Application form भरना है, उस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको या तो आप ऑनलाइन भर सकते हैं या फिर ऑफलाइन भर सकते हैं, और ये सारा कुछ आपको स्कूल में जमा होगा। स्कूल वाले आपको आपके रिकॉर्ड को मेंटेन करेंगे और उसको CBSE को इन्फॉर्म करेंगे। ये सारा काम स्कूल वाले को होगा और इसके बाद वो वेरिफिकेशन करेंगे। वेरिफिकेशन करने के बाद दो तरह की चीज़ें आपके सामने आएंगे और एक चीज़ होगा कि result declared is found correct type one में, और result found is, result declared found is not correct, ये टाइप टू में। वहां पर मैंने आपको type one and type two dispute एक साथ बताया था। अब यहां पर उन्होंने क्लासिफिकेशन कर दिया कि टाइप वन में वो चीजें होंगे जो करेक्ट है और जो नॉट करेक्ट है वो टाइप टू में चला जाएगा। ठीक है सर। इसके बाद, इसके बाद इन सारे प्रोसेस को स्कूल कंप्लीट करेगी, जो इश्यूज होगा उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ये था point number, main point number two, point one two. Third है कि modalities to addresses dispute type, modalities to address dispute type two, यानी कि मिस्टेक केसेस, अगर कोई गलती होती है मतलब नॉट करेक्ट है तो उस नॉट करेक्ट को हम सॉल्व करेंगे strictly in the light of the policy. इन चीज़ों के बारे में उन्होंने बताया है कि वो स्कूल की भी जिम्मेदारी होगी और जो प्रिंसिपल सर होंगे वो अपने यहाँ पर इन चीज़ों के बारे में विचार करेंगे कि कैसे क्या करना है, CBSE को भी सुझाव देंगे। देखिए खेल वेल क्या चल रहा है, चीज़ों को समझिए पूरा। इसके बाद चौथा पॉइंट आता है कि modalities to address dispute type three, school will send detail request with records to the regional office concern through the school request submission for resolution, यानी कि S R S R system. इस S R S R system के माध्यम से वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे जो रॉन्ग कंप्यूटेशन हो गया है। 95% स्टूडेंट इसमें कवर हो गए जो डिस्प्यूट वाला मामला जो नॉट सेटिस्फाइड है। इसके बाद, इसके बाद है उन्होंने जो आपको बता रखा है पांचवा पॉइंट एड्रेस डिस्प्यूट फोर, इसमें कहा गया कि this application of the school will be sent to the board through the school request submission S R S, सब चीज ये तो मैंने आपको बता दिया। नंबर सिक्स में है कि शेड्यूल ऑफ एक्टिविटीज, ये सारा एक्टिविटीज जो आपका स्टार्ट होने वाला है वो है नौ आठ दो हज़ार इक्कीस ठीक है, एंड होगा ग्यारह आठ दो हज़ार इक्कीस। Processing by result committee start date दस आठ दो हज़ार इक्कीस और थर्टीन आठ दो हज़ार इक्कीस। मतलब 9 से 11 के बीच में ये डिस्प्यूट को कंसीडर किया जाएगा और 10 और 13 के बीच में ये सारे प्रोसेसिंग कर दिए जाएंगे कमेटी के द्वारा। टाइप टू का है 11 अगस्त से शुरू होगा, 14 अगस्त को ख़त्म होगा, स्टार्ट होगा 12 अगस्त को इसका प्रोसेसिंग और ख़त्म होगा 16 को। इसी तरह से 10 अगस्त को स्टार्ट होगा और 12 अगस्त को ख़त्म होगा, इसका प्रोसेसिंग होगा 11 अगस्त से 14 अगस्त। भाई नाटक क्या कर रहे हो यार, ये क्या तमाशा बच्चों को बना रखे हो, परेशान कर दिया इन बच्चों को। ये ये क्या है, मतलब कुछ समझ में आए बच्चों को तब तो यार। ये इधर से उधर, उधर से उधर, ये सर्कुलर से क्या बच्चे सेटिस्फाई हो जाएंगे क्या? इनका नंबर मिल जाएगा क्या? अगर नंबर मिल ही जाएगा तो ऐसे ही नॉर्मल प्रोसीजर से कर दो। ये ये डिस्प्यूट में तो बच्चे खुद को लगेगा कि वो वो मतलब कौन से कौन से एक्टिविटीज में उन्होंने क्या कर दिया कि उनके साथ ये हो रहा है। बताओ यार, मतलब क्या चीज़ है ये सारा कुछ आपके संयम भारद्वाज जो कि कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन है, उन्होंने ये सारा कुछ लिख रखा है और बता रखा है नया सर्कुलर में। अब फिर से नया क्या ड्रामा होगा इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, वरना स्कूल जाना पड़ेगा चीज़ों को जानने के लिए। यही सब चीज़ें चल रहे हैं आपके स्कूल में। आगे मैं कुछ नहीं कहना चाहता क्योंकि स्कूल आपके हैं, बोर्ड आपके हैं, आप समझिए आपके गार्जियन उसमें बोरा भर भर के पेमेंट करते हैं, हजारों रुपया स्कूल वाले लेते हैं, फिर जाके ये हाल है सर। जो नंबर दिए गए वो नंबर नहीं नहीं देखना, एग्जाम जो मैं बात कर रहा हूँ ना, वो एग्जाम तो आपने दिया नहीं, फाइनल एग्जाम, वो प्री बोर्ड को ही आपका मेन एग्जाम समझते हैं। और आप समझते हैं कि सर प्री बोर्ड तो खेल होता है एक, जिसमें हम जा करके मोबाइल से लिखते हैं, जिसमें हम जा करके छापते हैं, या फिर नहीं भी छापते हैं तो स्कूल वाले हमें वाहवाही देते हैं, चाबसी देते हैं कि बेटे तूने अच्छा किया और अच्छा हम तुमसे एक्सपेक्ट करते हैं, आगे के लिए तैयार हो जाओ, फाइनल एग्जाम आ रहे हैं। लेकिन इस बार ऐसा कुछ हुआ नहीं, आपके फाइनल एग्जाम तो हुए ही नहीं।